नमस्कार, स्वागत है आप सबों का। कैसे हैं आप सब? तो आज मैं इसको अमड़ा ही बोलते हैं ना, पता नहीं हिंदी में क्या बोलते हैं, मैं नहीं जानती, पर इसकी अचार बहुत टेस्टी होती है, तो मुझे थोड़ा सा मिला था, तो चलिए हम बनाते हैं अचार। इसको हम मीडियम साइज़ की लेंगे, बहुत बड़ी या पक्की वाली नहीं लेंगे, वो गल जाती है ना, अच्छी नहीं लगती है। तो इनको हम कट करके, मैंने इनको धो के फ़ैन में सुखा दिया था। अब मैंने इनको कट कर लिया है और इसमें हम तीन टेबल स्पून हम इसमें नमक डाल देंगे, क्योंकि नमक उतने की ज़रूरत पड़ती है, खटास है ना बहुत ज़्यादा, तो उतने की ज़रूरत पड़ती है। इसको हम आधे घंटे के लिए ना नमक डाल करके हम छोड़ देते हैं। ऐसे होने से क्या होता है, आधे घंटे में इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाता है, नमक को अच्छी तरह से पकड़ लेता है। तो आधे घंटे में हमारे लिए अचार, इंस्टेंट अचार है, तो तैयार हो जाती है एकदम से अचार के लिए। तो अब इसको हम छोड़ देते हैं आधे घंटे के लिए। अब हम एक कढ़ाई लेते हैं और उसमें मैंने जिंजली ऑयल का यूज़ किया है, आप चाहो तो सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हो। जैसे ही तेल गर्म होती है, हम उसमें हमारे हरी मिर्चें, अदरक, लहसुन, करी पत्ता, इनको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और हमारा हींग का पाउडर और मेथी दाने का पाउडर, इतने की ज़रूरत हमको पड़ती है। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है, हम डालेंगे उसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची और करी पत्ता, इनको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो झिंझली ऑयल की खासियत क्या है, जैसे ही वो हीट होती है, हम उसमें कुछ भी डालते हैं ना, वो झाग बनकर आती है ऊपर। तो थोड़े ध्यान से करेंगे हाँ। और हम इन सा जो हरी मिर्चें, लहसुन, अदरक डाले हैं ना, इनका कलर चेंज नहीं करेंगे, लेकिन इनको अच्छी तरह से फ्राई हो जाना चाहिए। अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है और मैंने two and half tea spoon Shimla मिर्च का पाउडर डाला है, क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और हमने तीखेपन के लिए हरी मिर्ची डाली है ना, आप चाहो तो ज़्यादा डाल सकते हो। अब मैंने थोड़ी देर के लिए गैस को बंद कर दिया है, क्योंकि मसाला जलने की डर थी। तो अब मैंने इसमें हींग का पाउडर हाफ़ टी स्पून डाल दिया है। हम हाफ़ टी स्पून इसमें क्या बोलते हैं, हमारा मेथी दाने का पाउडर को भी डाल देते हैं। अब मैंने स्टोव को ऑन किया है, क्योंकि मसाला जलने की संभावना रहती है ना, तो थोड़ा आगे पीछे करना पड़ता है। तो अब मैंने इसमें मेथी दाना भी डाल दिया है और देखिए झाग सा बन गया है ना, इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, इनका कच्चापन दूर कर लेंगे और अच्छी तरह से मसालों को हम भून लेंगे। वैसे चावलों के साथ ना ये अचार बहुत अच्छी लगती है। तो अब देखिए तैयार है। अब हम इनको डाल देते हैं और थोड़ी देर के लिए हम इनको धीमे आंच में इनको हम पकाएंगे, ताकि इनका जो कच्चापन है ना वो निकल जाए। जो पानी इसमें साथ में रहती है उसको भी हम साथ में डाल देते हैं और इनको धीमी आंच में हम इनको पकाएंगे थोड़ी देर के लिए, पाँच मिनट के लिए, ताकि इनका जो कच्चापन है वो निकल जाए। अब देखिए थोड़े से हल्के से पक चुके हैं ना, नमक की वजह से ऐसे हुए हैं। तो अब ये तैयार है। इनको आप बॉटल में भर कर रख दीजिए, लेकिन इनको इनको आपको फ्रिज में रखना पड़ता है। अगर ऑयल आप अच्छी तरह से बहुत ज़्यादा डालते हैं तो बाहर रह जाती है, कोई ख़राबी नहीं आती है। तो लास्ट में आप थोड़े से आप टेस्ट करके देख लीजिए, नमक कुछ की ज़रूरत है तो आप डाल दीजिए, पर लास्ट में मैंने इसमें एक टीस्पून चीनी को डाला है, जिससे कि इसका टेस्ट ना बैलेंस हो जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो इंस्टेंट अचार है, बहुत जल्दी जैसे बनाते हो आप खा सकते हो। तो आशा है आप सबों को पसंद आएगी और आप ध्यान रखिएगा इसको बनाते वक्त आप लोहे की कढ़ाई या तांबे की कढ़ाई का उपयोग ना करें, इससे काले पड़ जाते हैं और स्पून भी ना बहुत जल्दी काले पड़ जाते हैं स्टील हो तो। तो आप सबों का दिल से।